ऐसे Fraction को, ऐसे जो भिन्न दिखते हैं, इनको वितत या लंगड़ी भिन्न कहते हैं। इन भिन्न को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले एक बेसिक हम बता रहे हूँ कि अगर किसी कहीं पर लिखा जाए one upon three by five, तो इसको हम लिख सकते हैं फाइव अपॉन थ्री। इसको हम लिख सकते हैं फाइव अपॉन थ्री। ध्यान इसमें इतना सा देना है कि कभी भी वन अपॉन में, यानी ये ऊपर वाला पूरा अंश हो गया और ये पूरा इसका हर हो गया, अगर हर में भिन्न है तो उस भिन्न को उल्टा करके लिख देते हैं और ये वन यहाँ से हट जाता है। इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। चलिए इसके सोल्यूशन में देखते हैं इसी चीज़ को। थ्री टू जा सिक्स, थ्री का मल्टीप्लाई टू में करेंगे सिक्स आ गया और वन जोड़ देंगे तो आ जाएगा आपका सेवन बाई थ्री। ये सेवन बाई थ्री जब आपका आ जाएगा तो आपका यहाँ पर फिर से ये दिखेगा one upon one upon seven upon three. हमने अभी बताया कि अगर कहीं पर ऊपर वन लिखा है और नीचे भिन्न लिखा हो तो इस भिन्न को पलट के लिख देते हैं। तो इस भिन्न को जो है यहाँ पर पलट के लिख दिया गया। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये थ्री जो है ऊपर चला गया और सेवन नीचे ये, यानी इसको पलट के लिख दिया गया। फिर से यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन फोर जा ट्वेंटी वन यानी सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस में तीन जोड़ेंगे तो इकतीस आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा इकतीस बटे सात। यहाँ पर इसको ऐड करेंगे नीचे तो आ जाएगा आपका इकतीस बटे सात। ऊपर एक है तो ऊपर यहाँ पर भी एक रहने देते हैं ऐसे ही। अब यहाँ पर फिर से एक बटे सैंतीस, सॉरी इकतीस बटे सात आ जाएगा। इस वैल्यू को ऊपर लेकर जाएंगे सेवन को, तो यहाँ से आ जाएगा आपका सेवन अपान थर्टी वन। फिर से यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, थर्टी वन का मल्टीप्लाई सेवन में करेंगे आपका सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन यानी सात एकम सात त्रिक इक्कीस, और प्लस इसमें कर देंगे सात, तो आपका आ जाएगा ये सात सात चौदह और एक एक दो और ये दो, यानी दो सौ चौबीस आ जाएगा आपका। तो इसके आगे इसमें देखते हैं, ये आपका दो सौ चौबीस बटे इकतीस आ गया। इस चीज़ को लिखा गया है, यानी ऊपर वन की जगह आपकी फाइव है, तो थर्टी वन का ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे दो सौ चौबीस रहेगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये थर्टी वन का मल्टीप्लाई हमने कर दिया यहाँ पर, और नीचे twenty four, two hundred twenty four था यानी दो सौ चौबीस था, तो उसको हमने लिख दिया पूरा।
इसको सॉल्व कर लेते हैं। फाइव वन जा फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो एक सौ पचपन आ जाता है ऊपर और नीचे वही वैल्यू रहेगी दो सौ चौबीस है तो दो सौ चौबीस है। एक स्टेप और इसको सॉल्व करना है, इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं, दो सौ चौबीस का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो आपका आ जाएगा दो सौ चौबीस माइनस इससे घटा देना है एक सौ पचपन, एक सौ पचपन हमने इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये आ जाएगा नौ पाँच चौदह और यहाँ से आ जाएगा छः पाँच ग्यारह और एक से एक कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा सिक्सटी नाइन अपॉन में टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर। तो ये आपका आंसर होगा और यही इसका करेक्ट आंसर है। इसका करेक्ट आंसर है sixty nine upon two hundred twenty four. एक क्वेश्चन और भी प्रैक्टिस करते हैं इसके बेस पे। इसमें आपको देख रहे हैं इसका फोर का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो इसके सोल्यूशन पे चलते हैं। फोर का मल्टीप्लाई वन में करेंगे, फोर वन या फोर वन फाइव, तो फोर अपॉन फाइव लिख दिया हमने डायरेक्टली इसको। फाइव वन या फाइव और फोर नाइन आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका नाइन बाई फाइव नीचे, और इस चीज़ को यहाँ पर लिख दिया गया नाइन बाई फाइव, जो यहाँ से आपको ऐड करने पे आएगा उस चीज़ को नीचे लिख दिया गया। ऊपर थ्री बाई टू है तो थ्री बाई टू लिख दिए। अब थ्री बाई टू आया कैसे यहाँ पर, इसको भी देख लो, टू वन या टू और वन थ्री आ जाता है। अभी इसको एक्सप्लेन कर देंगे। तो ये चीज़ें हमने फिर से इसको लिखा, यहाँ से देखेंगे थ्री बाई टू को पहले लिख दिया, इंटू लगाया और ये वैल्यू ऊपर चली जाती है, फाइव ऊपर चला गया और नाइन जो है नीचे की तरफ ही है, फाइव ऊपर गया और नाइन नीचे लिखते हैं। इसको सॉल्व कर लेते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री का मल्टीप्लाई टू में करेंगे, थ्री टू जा सिक्स आ जाएगा और ऊपर फाइव है तो केवल फाइव आ जाएगा। तो आपका आंसर आ जाता है फाइव बाई सिक्स और यही इसका करेक्ट आंसर है। इसका करेक्ट आंसर है फाइव बाई सिक्स। तो आई होप आपको एक समझ में आया होगा। यहाँ पर देख लेते हैं एक चीज़ ये कैसे हुआ था। ये दरअसल ऐसे होता है कि ये वन का मल्टीप्लाई टू में हो जाता है और प्लस का वन कर देते हैं और अपान में टू रहता है। कैसे? ये जो बैलून नीचे अंश में सॉरी हर में रहती है उसका मल्टीप्लाई यहाँ जो नंबर दिया जाता है उसमें कर देते हैं और प्लस इसमें अंश जोड़ देते हैं। अंश की जगह पर एक दो तीन चार जो भी रहेगा उसको जोड़ देंगे और इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो एक कम दो आ जाएगा और प्लस का एक आ जाता है और बटे में आपका आ जाएगा दो। दोनों को जोड़ देंगे तो आपका आ जाता है यहाँ से थ्री बाई टू। यहाँ पर दोनों को जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा ये थ्री बाई टू। तो यही चीज़ था। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही एक एक कंसेप्ट को समझते जाएंगे हम लोग। तो आप चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे क्वेश्चंस समझ में आएँ और आज जल्दी से जल्दी आप आंसर भी एग्जाम में कर पाएँ।